आज हम देखेंगे कि methi bhaji को दो मिनट में कैसे साफ़ कर सकते हैं। methi ki bhaji सबको खाना अच्छा लगता है, बनाना भी अच्छा लगता है, लेकिन कंटाला आता है तो सिर्फ methi bhaji ko saf karne में। अगर methi ke patte को स्टोर करके रखने का हो या फिर हमें इसे कसूरी मेथी बनानी हो, ऐसे टाइम पे तो बहुत सारी मेथी को साफ़ करने का होता है। तो चलिए देखते हैं कैसे हम इसे मिनटों में साफ़ कर सकते हैं। सबसे पहले जहाँ डोरी बंधी होती है वहाँ से हम बंडल को काट देंगे। सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में methi ke thepla बनाने हो या मेथी की भजी बनानी हो तो उसमें तो बहुत कम मेथी लगती है, तो वो मेथी हम आधे मिनट में ही साफ़ कर सकते हैं। आज मैं जो तरीका बताऊंगी वो तरीके से। नॉर्मली हम क्या करते हैं कि ऐसे एक एक पत्ते को हाथों से चुनते हैं और इसमें हमारा बहुत टाइम चला जाता है और कंटाला भी आता है। लेकिन हम घर में से किसी एक चीज़ का यूज़ करके मेथी को बहुत ही आसानी से फटाफट साफ़ कर सकते हैं। जैसे कि हमारे घर में फ्रूट बास्केट या फिर वेजिटेबल बास्केट या कोई भी प्लास्टिक की टोकरी हो, इसका हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आज यहाँ पर स्टील की छलनी का यूज़ करूँगी। और अब हमें एक डंडी लेनी है मेथी की और उसे ऐसे छलनी में डालना है। और ये देखिए, इस तरह से हमें डंडी को खींच लेना है। ये देखिए, सारे पत्ते क्लीन हो गए और ये छलनी में ऊपर आ गए। ये तरीका बहुत ही आसान है। ये देखिए ऐसे, और बस इसे डंडी को खींच लेना है। ये देखिए, एक साथ में ही पूरे पत्ते निकल गए। ऐसे डंडी को डालना है छलनी में और हल्के से खींच लेना है। और ये काम ऐसा है कि अगर हम बच्चों को भी बोलेंगे हेल्प करने को तो बच्चे भी खुशी-खुशी हमारी मदद कर देते हैं। पूरा बंडल साफ़ करने में बस एक से दो मिनट ही लगती है। और क्योंकि मैं आज कसूरी मेथी के लिए बहुत सारी मेथी को साफ़ करने वाली हूँ, बड़े वाले पांच बंडल साफ़ करूँगी। और कसूरी मेथी को कैसे इंस्टेंटली हम बना सकते हैं उसका वीडियो भी मैं अपलोड करने वाली हूँ। ये देखिए, दिल और मन दोनों खुश हो जाए वैसी methi bhaji हमारी साफ़ हो जाती है मिनटों में। तो मैंने यहाँ पर बहुत सारी methi bhaji को साफ़ कर लिया है। जैसे कि मैंने बताया कि मेरी वीडियो आने वाली है कसूरी मेथी कैसे बनाते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर करना। Thank you.